किसी को बुखार होने से या उसको सांस लेने में तकलीफ़ होने लगना, जैसे अगर कोई दिक्कत होती है। नमस्कार दोस्तों, सावन PHARMACY में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कोरोना से बचने का उपाय, जिसमें हम समझेंगे कि जैसे फ़र्स्ट वेव आया, सेकेंड वेव आया और ये थर्ड वेव आया, और हर एक वेव आते गए, कोरोना का बहुत ही महामारियाँ लाया। तो उसमें से हमें बहुत ऐसे सावधानियाँ होती है जो हमें याद रखना होता है। वो कौन-कौन सी सावधानियाँ हैं, वो क्या सावधानियाँ हमें याद रखनी चाहिए, उसके बारे में चलिए हम डिस्कशन करते हैं और इसके बारे में हम बात करेंगे पॉइंट वाइज करके, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आप कुछ अगर काम आपको ना हो तो आप घर में रहें, सतर्क रहें, ठीक है। और दूसरी बात हम जानेंगे कि मास्क लगाए रखें, कहीं भी आप अगर जाते हैं तो मास्क का प्रयोग ज़रूर करें, ठीक है। और तीसरी बात ये होती है कि जहाँ दो से लेकर के अधिक इंसान जहाँ पे भीड़ है या भीड़ भाड़ वाले इलाके हैं वहाँ पे जाने से बचें, ठीक है। और <clears throat> अगर वहाँ आप जाते हैं तो सोशल डिस्टेंस का पालन करें, मास्क को नाक में लगाएँ और हमेशा सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें, ठीक है। तो अगर इमरजेंसी कोई भी परेशानियाँ आती हो, जैसे कि सांस लेने में तकलीफ़ होना, गले में खराश होना, खांसी होना, सर्दी होना या बुखार होना या ज़्यादा बार बार पैखाना होना या आपकी बीपी डाउन होना, तो लो होना, यानी 120 बाई 80 जो नॉर्मल बीपी होती है उससे अगर कम होती है तो तुरंत जा कर के डॉक्टर से संपर्क करें, ठीक है। और नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जा कर के उसका इलाज करवाएँ, ठीक है। और इमरजेंसी में अगर कोई भी कुछ होती है इमरजेंसी, यानी कि, कि राशन लेना, पानी लेना या किसी भी घर के जो फूड सामग्री है उसको लेना चाहते हैं तो आप तभी आप अपना घर से निकलें, अन्यथा आप रोड में टहला ना करें। और अगर इमरजेंसी कोई भी सुविधाएँ जो आपको ज़रूरत पड़ती है, ज़रूरत के ही कारण से घर से बाहर निकलें और इमरजेंसी में तुरंत लौट करके चला आएँ। जितना घर पे रहिएगा उतना आपके लिए, सेहत के लिए और आपके घर वालों के लिए और आपके देश के लिए महत्वपूर्ण है। आप इस, इस भागीदारी को समझें। सोशल डिस्टेंस का पालन करें, जैसे कि दो गज दूरी, मास्क है ज़रूरी, ये इसको ध्यान रखें, ठीक है। अगर कुछ <clears throat> सांस लेने में या सर्दी खांसी बुखार या ज़ुकाम होती है तो आप तुरंत आप नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, नज़दीकी डॉक्टर के संपर्क में बनाए रखें, ठीक है। अगर कुछ सामान को अगर आप छूते हैं या कहीं पे आप जाते हैं या घर आप किसी सामान को छूते हुए लौटते हैं तो आप तुरंत आकर के साबुन से हाथ धोएं और उसके बाद में सैनिटाइज़र से अपना हाथ को सैनिटाइज करें, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है ये सब बचने के लिए, कोरोना से, महामारी से बचने के लिए, ठीक है। और लास्ट में हम सबसे अपील करना चाहेंगे कि आप सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करते हैं तो, और कोरोना से बचने के लिए अगर मास्क लगा रहे हैं तो एक और सबसे बढ़िया इलाज, सबसे बेहतर इलाज, एक ही इलाज जो हर जगह चल रही है और हर जगह मीडिया भी कहती है और हम सब सुनते हैं कि कोरोना का वैक्सीन जो आ गया है वो वैक्सीन को ज़रूर लगाएं, क्योंकि वैक्सीन से ही आपकी कोरोना, आपके देश आगे बढ़ेगा, क्योंकि आप हर घर में वैक्सीन जब लग जाएगी तो कोरोना का नामो निशान मिट जाएगा और कोरोना से हम बच जाएंगे। इसीलिए आपको सारे वीडियोस आपको मिलते रहते हैं, लेकिन आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल।